चलिए तो आप सभी का स्वागत है इस लेक्चर में। गुड इवनिंग टू ऑल। और आज शुरू करते हैं हम लोग ये लेक्चर को। फिर देखिए, कल मैंने आपको rectifier के बारे में पढ़ा चुका हूँ, rectifier क्या काम करता है और कितने प्रकार के rectifier होते हैं, ये मैंने एक इंट्रोडक्शन के टाइप में आपको समझाया था। ठीक है, तो आज हम लोग देख लेते हैं कि जो rectifier है, rectifier काम किस तरह से करता है। ठीक है, तो हम लोग शुरुआत करते हैं हाफ वेव rectifier के साथ। हाफ वेव rectifier, ठीक है, इस हाफ वेव rectifier के साथ हम लोग स्टार्ट करते हैं कि rectifier किस तरह से होता है। ठीक है, हम एक हाफ वेव rectifier बनाएंगे और जिसको बनाने के दौरान में जो भी स्टेप्स होती हैं धीरे धीरे वह आपको एक एक करके एक्सप्लेन करता जाऊंगा, जिससे कि आपको हाफ वेव rectifier के बारे में पूरी जानकारी हो। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि जैसे हाफ वेव rectifier, जब rectifier यदि आपको बनाना है, ठीक है, तो rectifier बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, rectifier बनाने का हमारा एम क्या है, हमारा एम है, हमारा जो एम है rectifier बनाने का वह है एसी को हम लोग डीसी में बदलें, है ना। तो देखिए एसी को अगर आपको डीसी में बदलना है तो एसी आपके पास कहाँ से अवेलेबल हो रही है, एसी हमारे पास जो सॉकेट होते हैं वहाँ सॉकेट से मिल रही है, है ना। और सॉकेट में जो एसी मिलती है वह कितनी वोल्ट्स पर होती है, वह 220 वोल्ट, ये जो वोल्ट्स होते हैं ये इसके आरएमएस होता है, है ना। इस आरएमएस वोल्टेज पर आपको, है ना, इस आरएमएस वोल्टेज पर आपको ये एसी मिल रही है। ठीक है, तो अब इस एसी को यदि आपको डीसी में बदलना है तो सबसे पहली बात आपको क्या देखना पड़ेगा कि जो डायोड है हमारे, है ना, डायोड का हम लोग इस्तेमाल करते हैं एसी को डीसी में बदलने के लिए। तो सबसे पहले तो आपको देखना पड़ेगा कि ये डायोड की पीआईवी कितनी है, है ना। क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखिए ये, ये जो 220 वोल्ट आरएमएस है तो इसका मतलब है कि इसका पीक वैल्यू कितनी होगी। इसकी पीक वैल्यू जो होती है वह under root two into V R M S होता है, है ना। तो अंडर रूट टू का मान वन पॉइंट फोर वन इंटू जो भी वी आर एम एस जैसे 220 वोल्ट है तो इसका गुणा करेंगे तो आप लगभग 212 वोल्ट के आसपास आएगा। ठीक है, है ना। तो ये जो पीक वोल्टेज है, इतना पी आई वी वाला डायोड आपको लेना पड़ेगा, है ना, डायरेक्ट ही। तब या तो आप डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इतनी ज़्यादा पी आई वी वाला डायोड जो है अगर लेंगे तो सर्किट जो है वो बहुत ज़्यादा बल्कि हो जाएगा। तब सबसे पहली कंडीशन क्या है हमारे सामने, कि हम किसी न किसी प्रकार से इस वोल्टेज को डाउन करें। इसे हम कितने वोल्ट पर लाएं, जितना भी वोल्ट का आपको आउटपुट चाहिए, जैसे 12 वोल्ट पर जनरली बैटरी की आउटपुट होती है और इसी पर हम जो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट होते हैं उन्हें उपयोग करते हैं। आपने देखा होगा कि ज़्यादातर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस जैसे एफएम इत्यादि 12 वोल्ट से या 12 वोल्ट की बैटरी पर प्रयोग किए जाते हैं। ठीक है, तो हमारा उद्देश्य क्या है, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि अभी ये जो वोल्टेज है, सबसे पहले हम लोग इस वोल्टेज को रिड्यूस करें। इतना अधिक जो वोल्टेज है इस वोल्टेज को हमें रिड्यूस करना पड़ेगा। तो देखिए वोल्टेज को रिड्यूस करने के लिए एसी को बहुत ही आसानी से रिड्यूस किया जा सकता है, है ना। रिड्यूस करने के लिए हम लोग एक ट्रांसफार्मर का यूज़ करते हैं। ठीक है, एक ट्रांसफार्मर का यूज़ करते हैं। और ये जो स्क्रीन पर मैंने बनाया है ये आप लोगों को अच्छी तरह से याद होगा, ये ट्रांसफार्मर का सिंबल होता है। ठीक है, तो इस ट्रांसफार्मर की सहायता से हम ये जो 220 वोल्ट आरएमएस की जो एसी सप्लाई हमें आ रही है, इस एसी सप्लाई को सबसे पहले हमने क्या किया, स्टेप डाउन किया 12 वोल्ट की एसी सप्लाई पर। ठीक है, क्योंकि देखिए आप लोग ध्यान रखिए कि जो ट्रांसफार्मर होता है उसमें दोनों ही तरफ हमें एसी प्राप्त होती है। ट्रांसफार्मर डीसी में कन्वर्ट नहीं करता, ट्रांसफार्मर केवल जो मैग्नीट्यूड होता है या वोल्टेज लेवल है केवल उसको ही कम करता है। ट्रांसफार्मर केवल जो पावर है उसको ट्रांसफॉर्म करता है। ठीक है, तो देखिए अभी थोड़ा इसको स्क्रीन को क्लियर कर लूँ और आगे मैं आपको समझाता हूँ। देखिए हम लोग क्या कर रहे हैं कि जैसे मान लीजिए ये जो हमें एसी प्राप्त हो रही है, ये जो हमें एसी प्राप्त हो रही है, ये लीजिए, तो ये जो हमें एसी प्राप्त हो रही है, एसी वेव यहाँ पर बना लेते हैं, इस तरह से एसी होता है। ठीक है, अब इस एसी में देखिए आप लोग, इसका जो पीक वैल्यू होती है, इस वैल्यू को हम लोग बोलते हैं पीक वैल्यू। ठीक है, ये होती है पीक वैल्यू, है ना, शिखर मान। ये जो एसी है जितना भी अधिकतम मान यहाँ पर ग्रहण करता है इसे हम लोग क्या बोलते हैं, पीक वैल्यू। और 200 वोल्ट, 220 वोल्ट आरएमएस के लिए, 220 वोल्ट आरएमएस के लिए पीक वैल्यू का मान कितना होता है, 312 वोल्ट। ठीक है, यह यह पीक वैल्यू जो है वह इस आरएमएस वैल्यू से ज़्यादा होती है। तो अब हमें इसे रिड्यूस करना पड़ेगा, है ना। तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर एक ट्रांसफार्मर लगा देते हैं।
यहाँ हमने एक ट्रांसफार्मर लगा दिया, है ना। इसमें प्राइमरी के टर्न्स की संख्या ज़्यादा होगी और सेकेंडरी के टर्म्स की संख्या ज़्यादा होगी, सेकेंडरी के टर्म्स की संख्या कम होगी, लेकिन इसमें मोटा ज़्यादा वायर के स्टैंडर्ड वायर के एस डब्ल्यू जी वाला यहाँ पर वायर यूज़ किया जाएगा। इस तरह के ट्रांसफार्मर से क्या होगा कि ये जो 200, ये जो 312 वोल्ट पीक वाली जो एसी है, अब यह हमें यह एसी 12 वोल्ट 12 वोल्ट एसी में कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है। तो इसका जो अब जो आर एम एस मान होगा, आर एम एस मान इसका होगा वी आर एम एस इसका होगा 12 वोल्ट, ठीक है। और इसका यदि आपको पीक वैल्यू याद करनी है तो इसमें भी आप अंडर टू का गुणा कर सकते हैं 12 में, तो यहाँ से आपको इसकी पीक वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। तो आप देखिए इस तरह से हमने क्या किया, सबसे पहले जब हम लोग rectifier बना रहे हैं तो rectifier की जो पहली स्टेज होती है उसमें हमने क्या किया कि एक स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर का यूज़ किया और स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर की सहायता से हमने 220 वोल्ट आरएमएस को 12 वोल्ट आरएमएस में कन्वर्ट किया, ठीक है, ताकि जो ट्रांसफार्मर है उसे हम लोग ऑपरेट कर सके। डायरेक्ट 220 वोल्ट पर डायरेक्ट आप यदि डायोड को यूज़ करेंगे तो वह ख़राब हो जाएगा। क्यों? क्योंकि नेगेटिव हाफ साइकिल में आपको पता है कि इसमें एक पीआईवी होता है, पीक इन्वर्स वोल्टेज होती है। उस पीआईवी से ज़्यादा मान का यदि आप यहाँ पर सप्लाई यदि लगा देते हैं तो डायोड जो है ख़राब हो जाता है, वह उसका जो पीएन जंक्शन है वह रप्चर हो जाता है, पीएन जंक्शन उसका रप्चर हो जाता है, ठीक है। तो इसीलिए सबसे पहले हम लोगों ने क्या किया, वोल्टेज को डाउन कर दिया, ठीक है। तो अभी हम लोग देखें वोल्टेज जो है वो डाउन कर चुके हैं, यह चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अब हम लोग थोड़ा सा स्पेस यहाँ पे क्लियर कर लेते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं।
ठीक है, तो देखिए अभी हम लोग वोल्टेज डाउन कर चुके हैं। यहाँ पर मैं वेवफॉर्म्स को ऊपर बना देता हूँ ताकि आपको अच्छी तरह से समझ आता रहे कि स्टेप फर्स्ट में हम लोग क्या कर रहे हैं। यहाँ मैं लिखते जाता हूँ। फर्स्ट स्टेप में हमने किया स्टेप फर्स्ट, यहाँ पर हमने वोल्टेज को डाउन कर दिया, वोल्टेज को डाउन कर दिया, ठीक है, वोल्टेज को हमने डाउन कर दिया। तो यहाँ पर अब हमारे पास जो वोल्टेज प्राप्त हुआ, यहाँ पर हमारे पास अब 12 वोल्ट का एसी प्राप्त हो गया है। ये, ये 12 वोल्ट एसी प्राप्त हो गई है, ठीक है। इस तरह से ये जो साइकिल है वो लगातार आगे चलती जाती है। तो यह है हमारी 12 वोल्ट एसी, ठीक है, यह है 12 वोल्ट की एसी। तो अब देखिए 12 वोल्ट एसी पर आप आसानी से डायोड का यूज़ कर सकते हैं। जो जनरली जो डायोड हम लोग यूज़ करते हैं वह होता है वन एन चार हज़ार सात का आप लोग इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो एक प्रैक्टिकल वैल्यूज़ के लिए आप लोग ये याद रख, रख सकते हैं। अब देखिए हम क्या करते हैं कि ये जो ट्रांसफार्मर था, अब इस ट्रांसफार्मर का हमें पता है कि इसका जो आउटपुट है वह आपको 12 वोल्ट एसी प्राप्त हो रहा है। तो अब इस 12 वोल्ट एसी के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, चूँकि इसे हमें डीसी में बदलना है तो डीसी में बदलने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, डीसी में बदलने के लिए हमें केवल पॉजिटिव हाफ साइकिल्स की ही आवश्यकता होती है। क्यों? क्योंकि जो लोड है, जो भी आप लोड यहाँ पर लगा रहे हैं, मान लीजिए जैसे ये हमारा एसी सोर्स है और यहाँ पर जैसे मान लीजिए आपने कोई भी लोड लगा रखा है ना, जैसे लैंप वगैरह कुछ भी लगाया हुआ है, तब देखिए जब अगर एसी सोर्स है तो एसी सोर्स में क्या होता है, जब पॉजिटिव हाफ साइकिल फ्लो होती है तो पॉजिटिव हाफ साइकिल में जो करंट है वह इस ए टर्मिनल से बी टर्मिनल की ओर फ्लो होगी, और जैसे ही ये जब पॉजिटिव है और नेगेटिव है ना, नीचे वाला टर्मिनल नेगेटिव है और ऊपर वाला पॉजिटिव है, तो करंट ए ये इस लोड में ए से बी की ओर फ्लो हो रहा है। लेकिन देखिए क्या होगा कि जैसे ही यहाँ पर ये पोलरिटीज़ चेंज होगी, ये पोलरिटीज़ जैसे ही चेंज होती हैं, अब मान लीजिए एक क्षण के बाद जैसे यहाँ पर ये नेगेटिव पोलरिटी ये नेगेटिव साइकिल जब आता है तो नेगेटिव साइकिल में क्या होता है कि ऊपर वाली जो टर्मिनल है वह नेगेटिव और नीचे वाला टर्मिनल पॉजिटिव हो जाता है। तो इस समय अब करंट का जो फ्लो होगा वो विपरीत डायरेक्शन में होगा, इसकी जो डायरेक्शन है वह डायरेक्शन बदल जाएगी और अब करंट जो है वो बी टर्मिनल से ए टर्मिनल की ओर फ्लो होगी। लेकिन हम क्या चाहते हैं कि डीसी के बारे में आपको पता है, जैसे मान लीजिए यहाँ पर यदि हम लोग एक डीसी सोर्स लगा दें, यदि एक डीसी सोर्स लगा दिया जाए यहाँ पर, यदि इसमें हम लोग एक डीसी सोर्स लगा देते हैं तो डीसी सोर्स के लिए आपको पता है कि डीसी सोर्स में करंट हमेशा, करंट की दिशा निश्चित होती है। अब इसमें ये जो लोड लगा हुआ है, ये जो लोड लगा हुआ है इसमें करंट का मान हमेशा बैटरी के प्लस टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल की ओर होगा, यानी कि जो करंट फ्लो हो रहा है लोड में वह हमेशा ए टर्मिनल से बी टर्मिनल की ओर फ्लो होगा। तो इसीलिए आपको समझ में आया कि क्या करना है, हमें इस बैटरी के अकॉर्डिंग वाली सिचुएशन प्राप्त करना है, है ना। जो बैटरी में सिचुएशन होती है ना, उस तरह की सिचुएशन प्राप्त करना है। तो इसीलिए क्या करेंगे, यदि हम लोग किसी विधि से ये नीचे के नेगेटिव टर्मिनल्स को, ये नेगेटिव जो हाफ साइकिल है इसको यदि काट दिया जाए, इसे लोड तक पहुँचने ना दिया जाए, है ना, किसी भी विधि द्वारा यदि हम ये जो नेगेटिव साइकिल्स हैं, इन नेगेटिव साइकिल्स को यदि ब्लॉक कर दें तो क्या होगा, तो इस सर्किट में जो नीचे सर्किट आपको नज़र आ रहा है, इस सर्किट में हमेशा करंट जो है वह ए टर्मिनल से बी टर्मिनल की ओर फ्लो होगी। यानी कि हम कह सकते हैं कि दिशा की यदि बात करें तो इसमें दिशा के रूप में केवल एक ही दिशा में करंट फ्लो होगी, यानी कि डायरेक्ट करंट फ्लो होगा, है ना, इस तरह की करंट फ्लो होगी। तो ये किस तरह से अचीव किया जा सकता है, देखिए बहुत आसान है। इसके लिए हमें क्या करना है, पहले थोड़ा सा यहाँ स्पेस क्लियर करता हूँ मैं, फिर आपको आगे समझाता हूँ। ये एसी को कंप्लीट कर लेते हैं हम लोग। हाँ, अब देखिए हम क्या कर रहे हैं कि ये जो ट्रांसफार्मर है, ट्रांसफार्मर के आगे यदि यहाँ पर एक डायोड लगा दिया जाए, यहाँ पर एक डायोड लगा दिया जाए, है ना, ठीक है, एक डायोड मैंने लगा दिया है। देखिए आप लोग अब इस डायोड के लगाने से क्या होता है, ये देखिए, अब हमने जैसे ही यहाँ पर डायोड लगा दिया और डायोड के अक्रॉस मान लीजिए यहाँ आपने कोई आगे हम लोग एक लोड लगा देते हैं, ठीक है, ये कोई भी लैंप इत्यादि कुछ भी हो सकता है। यहाँ पर ये एक हमने यहाँ पर एक लैंप लगा दिया, ठीक है, ये 12 वोल्ट का एक लैंप हमने लगा दिया है यहाँ पर, 12 वोल्ट लैंप, ठीक है। तो अब देखिए इस कंडीशन में क्या होगा, अब इस कंडीशन में यह डायोड तभी ऑपरेट होगा जबकि इसके ये पी साइड जो है, पी साइड पॉजिटिव हो और इसका जो एन साइड है वह नेगेटिव हो, तभी यह टर्मिनल ऑपरेट होने वाला है। तो देखिए क्या होता है, जब पॉजिटिव साइकिल होता है, ये जो 12 वोल्ट की एसी है, इस 12 वोल्ट एसी के दौरान जब ये पॉजिटिव साइकिल रहता है तो पॉजिटिव साइकिल के दौरान क्या होगा, देखिए पॉजिटिव साइकिल के दौरान ये पॉजिटिव साइकिल जब तक चलता है, इस पॉजिटिव साइकिल के दौरान इस ये डायोड जो है फॉरवर्ड बायस रहेगा। फॉरवर्ड बायस आप सभी को पता है, जब ये half cycle positive half cycle चल रहा है, चूँकि एसी है तो एसी में पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों हाफ साइकिल लगातार चलते रहेंगे बारी बारी से, है ना। तो जब पॉजिटिव हाफ साइकिल आता है तो पॉजिटिव हाफ साइकिल के दौरान डायोड जो है वह एक स्विच, एक ऑन स्विच की तरह रहेगा, है ना। यहाँ पर देखिए हम लोग इसे शॉर्ट करके बता सकते हैं कि फॉरवर्ड बायस के दौरान क्या होगा। फॉरवर्ड बायस के दौरान तो ये जो डायोड है ये यहाँ पर शॉर्ट की तरह हो गया, है ना। फॉरवर्ड बायस की कंडीशन में ये शॉर्ट हो गया। तो अब ये शॉर्ट हो गया तो क्या होगा कि पूरा का पूरा जो करंट है, यह पूरा का पूरा करंट आपको, पूरा का पूरा जो करंट है यहाँ पर पूरी की पूरी जो हाफ साइकिल है वो यहाँ पर आपको एपियर होगी। आउटपुट में ये लोड जो है, इस लोड में से हाफ साइकिल के दौरान ही करंट फ्लो होगी, ठीक है। अब देखिए, अब जैसे ही नेगेटिव हाफ साइकिल आता है, अब नेगेटिव हाफ साइकिल में आप देखें क्या होता है कि नेगेटिव हाफ साइकिल के दौरान ये जो डायोड है, डायोड यहाँ पर ओपन हो जाता है, है ना, क्योंकि फॉरवर्ड बायस के दौरान, नेगेटिव बायस के दौरान हमें पता है जब यहाँ नेगेटिव हाफ साइकिल में क्या होगा कि जो पी टाइप है, पी टाइप टर्मिनल अब नेगेटिव हो जाएगा, ये वाला टर्मिनल जो है अब नेगेटिव हो जाएगा, क्योंकि एसी सप्लाई है ना, एसी सप्लाई में जो जो सिरे हैं वो एक बार ये वाला पॉजिटिव, एक बार ये वाला नेगेटिव होता है। इसी तरह से अगले हाफ साइकिल में क्या होगा, अगले हाफ साइकिल में ऊपर वाला सिरा नेगेटिव हो जाएगा ये ऊपर वाला सिरा नेगेटिव हो जाएगा और नीचे वाला पॉजिटिव हो जाएगा, है ना। तो अब क्या होगा इसमें, ये पी साइड जो है, पी साइड देखिए आप लोग, ये पी साइड जो है वो डायोड की जो है वो नेगेटिव से जुड़ी हुई है, और ये यहाँ पर देखिए आप जो एन साइड है वो किस टर्मिनल से जुड़ी हुई है, पॉजिटिव वाले से। तो इस कंडीशन को क्या कहते हैं हम लोग, इस कंडीशन को हम लोग कहते हैं डायोड की रिवर्स बायसिंग। और रिवर्स बायसिंग में आपको पता है कि इस डायोड में कोई करंट फ्लो नहीं होती है, ठीक है। ये आइडियल कंडीशन में हम लोग मान के चल रहे हैं, ठीक है, कि इस डायोड में नेगेटिव कंडीशन में या रिवर्स बायस कंडीशन में कोई करंट फ्लो नहीं होती है, ठीक है। हालाँकि ये बात हमें पता है कि जो वास्तविक डायोड है उसमें एक स्मॉल अमाउंट में लीकेज करंट फ्लो होती है, लेकिन अभी आप इस सर्किट को समझने के लिए उस करंट को निगलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हमें अब चूँकि जो डायोड ब्लॉक, डायोड जो है, इस डायोड यहाँ पर ओपन सर्किट है डायोड के अक्रॉस, यानी कि यहाँ पर कोई कनेक्शन है ही नहीं, करंट फ्लो नहीं हो रही। अब यहाँ पर चूँकि करंट फ्लो नहीं हो रही है, यहाँ पर चूँकि करंट फ्लो नहीं हो रही है, तो अब आउटपुट का ग्राफ कैसा बनेगा, ये यहाँ पर कोई भी करंट, यहाँ पर कोई ग्राफ बनेगा ही नहीं, है ना। लेकिन जब दोबारा से देखिए आप, अब दोबारा से यहाँ पर क्या होता है, ये हाफ साइकिल जब नेगेटिव हाफ साइकिल जब चला जाता है तो फिर से पॉजिटिव हाफ साइकिल आएगा एसी का, है ना, तभी तो एसी कहलाती है, क्योंकि अल्टरनेट जो है इसमें प्लेट्स बदलती रहती है, पॉजिटिव और नेगेटिव। तो अब फिर से पॉजिटिव प्लेट आएगी, फिर से पॉजिटिव होगा ऊपर वाला टर्मिनल, ये वाला टर्मिनल फिर से पॉजिटिव हो जाएगा और नीचे वाला जो टर्मिनल है वह फिर से नेगेटिव हो जाएगा। तो ये कंडीशन क्या कहलाती है, फॉरवर्ड बायस। अब फॉरवर्ड बायस में जो डायोड है वो डायोड फिर से यहाँ पर शॉर्ट हो जाएगा। वो डायोड जैसे ही शॉर्ट होगा तो यहाँ पर ये जो पॉजिटिव साइकिल है, डायोड कब तक कंडक्ट करेगा, इस डायोड में से कब तक करंट फ्लो होगी, जब तक पॉजिटिव साइकिल रहेगा, और तब तक तभी तक जो है इस लोड में से भी करंट फ्लो होगी। तो हमें अब साइकिल कैसा बनेगा, इस तरह से हाफ साइकिल हमें मिलेगा। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो डायोड है, ये डायोड क्या कर रहा है, प्रत्येक हाफ साइकिल को, प्रत्येक हाफ साइकिल को लोड में जाने देता है और नेगेटिव हाफ साइकिल को ब्लॉक कर देता है। तो इस तरह से जितने भी साइकिल के लिए आप इस ग्राफ को देखेंगे तो ये ग्राफ इस तरह से आपको नज़र आएगा। जो लोड है इस लोड में केवल आपको पॉजिटिव साइकिल्स ही मिलेंगे, ठीक है। तो देखिए अब यहाँ मैं आपको एक डीसी बना करके फिर से हम कंपेयर करते हैं कि अभी हमने डीसी बनाने में कितनी सफलता प्राप्त की, क्योंकि हमारा जो मेन उद्देश्य था वो तो डीसी बनाना था, हम निकले थे डीसी बनाने, और अभी देखिए आप हमने क्या कर डाला यहाँ पर, ये पल जो है, देखिए डीसी का मतलब क्या होता है, डीसी का मतलब होता है इस तरह का मान प्राप्त होना चाहिए आपको, है ना, इसे हम लोग डीसी बोलते हैं।
है ना। लेकिन यहाँ तो आपको देखिए ये पल, ये इसका मान तो अभी भी बदल रहा है, लेकिन दिशा इसकी स्थिर है। जैसे डीसी की जो दिशा है, डीसी की दिशा स्थिर होती है, ऊपर की तरफ ये होता है, ये पॉजिटिव वाले साइड पर होता है। इसी तरह से ये देखें आप कि ये जो ग्राफ है ये हमेशा पॉजिटिव साइड पर है, है ना। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि अभी हमने क्या हासिल किया है, डीसी बनाने की कंडीशन में अभी हम लोग इसकी जो दिशा है, दिशा को फिक्स कर चुके हैं, है ना। तो इस तरह की जो हमने अभी डीसी बनाई है, ये वाली जो आप डीसी देख रहे हैं इस तरह से जो पल्सेट कर रही है, इस डीसी को हम लोग बोलते हैं पल्सेटिंग डीसी, ठीक है। इसे हम लोग कहते हैं पल्सेटिंग डीसी। और ये जो rectifier है जिससे कि इस तरह से हाफ वेव को ही रेक्टिफाई किया जाता है, बाकी नेगेटिव हाफ वेव जो है वह लोड पर आपको नहीं मिल पाती, है ना। तो इस तरह की जो rectifier होते हैं, चूँकि ये हाफ वेव पर ही काम कर रहा है, केवल ये इस हाफ वेव को ही आउटपुट में इसकी दिशा बदल पा रहा है, ये नेगेटिव हाफ वेव की दिशा, ये नेगेटिव हाफ वेव को ऊपर नहीं ला पा रहा। तो इसीलिए इसे हम क्या बोलते हैं, हाफ वेव rectifier, क्योंकि ये आधे साइकिल के ही लिए काम कर रहा है, है ना। यहाँ पर जो डायोड है ये केवल एक डायोड है, तो ये केवल हाफ वेव के लिए ही काम कर रहा है, तो इसीलिए हमने इसे नाम दिया है हाफ वेव rectifier, ठीक है। तो देखिए अभी हमने इसे हाफ वेव में बदल लिया। अब इस हाफ वेव को आपको इस तरह से मान मान लीजिए प्राप्त करना है, तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, देखिए इसके लिए भी हमारे पास तरीका है। अब हमें इसे क्या करना होगा, इसे फ़िल्टर करना पड़ेगा। इसे हम बोलते हैं पल्सेटिंग डीसी। चलिए थोड़ा स्पेस क्लियर कर लूँ ताकि कुछ समझाने के लिए जगह बचे। तो चलिए इसे क्लियर, क्लियर ही कर लेते हैं पूरे को, ताकि फिर से बना देंगे। तो देखिए हमने क्या किया है कि अब पल्सेटिंग डीसी हमें प्राप्त हो चुकी है। पल्सेटिंग डीसी तक मैं बना देता हूँ। सबसे पहले हमें ए सी वन, ए सी थी ये, इस एसी को हमने पल्सेटिंग डीसी में कन्वर्ट कर लिया इस तरह से। अब देखिए जो पल्सेटिंग डीसी है, इस पल्सेटिंग डीसी को आपको फ़िल्टर करना पड़ेगा, है ना। फ़िल्टर करना पड़ता है। फ़िल्टर का मतलब क्या होता है कि इसमें जो परिवर्तन हो रहे हैं, इन परिवर्तनों को आपको रोकना पड़ेगा, है ना, क्योंकि ये अभी कोई एसी थोड़ी ना है, ये अभी कोई डीसी थोड़ी ना बनी है, ये तो पल्सेटिंग डीसी बनी हुई, क्योंकि अभी इसका मान पल्सेट कर रहा है ना, बदल रहा है। जीरो से लेकर के ट्वेल्व वोल्ट तक ये जाता है पॉजिटिव, और फिर ये जीरो हो जाता है, फिर यहाँ जीरो से ट्वेल्व वोल्ट तक जाएगा, फिर जीरो हो जाएगा। तो इस तरह की डीसी को हम लोग बोलते हैं पल्सेटिंग डीसी, पल्सेटिंग डीसी, ठीक है। तो ये शब्द आप लोग याद रखें, इसे हम बोलते हैं पल्सेटिंग डीसी। तो यहाँ पर देखिए हमने फिर से डायग्राम थोड़ा सा बनाते हैं ताकि आपको अभी तक की बातें समझ में आती रहे। ये ट्रांसफार्मर था, ट्रांसफार्मर से हमने वोल्टेज को डाउन किया और ये इसको पल्सेटिंग डीसी बनाने के लिए अभी हमने rectifier यहाँ पर एक डायोड लगाया। इस डायोड ने क्या किया, केवल हाफ वेव को ही आउटपुट में जाने दिया, इसीलिए इसे हमने जो है ये जो पल्सेटिंग हाफ वेव मिली हमें इसे पल्सेटिंग डीसी कहा। अब देखिए पल्सेटिंग डीसी में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर एक कैपेसिटर यदि लगा दें, यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ पर एक कैपेसिटर लगा देते हैं, ठीक है। तो ये कैपेसिटर क्या करता है कि ये कैपेसिटर इसमें जब मान लीजिए ये कैपेसिटर इसमें क्या होगा कि जब ये मान जो यहाँ बदलने की कोशिश करेगा तो ये धीरे धीरे पहले तो चार्ज होगा, है ना। जैसे इसमें यहाँ पर, यहाँ पर जैसे ही हाफ वेव आएगी ये वाली, तो ये कैपेसिटर शुरू में क्या होगा, चार्ज होना स्टार्ट होगा, चार्ज होना स्टार्ट होगा ये कैपेसिटर। और देखिए चार, एक मिनट इसे थोड़ा सा ठीक तरह से बनाना पड़ेगा। ये कैपेसिटर देखिए क्या होता है, धीरे धीरे चार्ज होना स्टार्ट होता है, है ना, धीरे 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 ये चार्ज होना स्टार्ट होता है। और जैसे ही पीक वैल्यू आती है, पीक वैल्यू आने के बाद, पीक वैल्यू आने के बाद क्या होता है कि ये जो यहाँ पर इसके मान कम होने लगता है, जो सप्लाई है सप्लाई का वोल्टेज का मान कम होने लगता है। लेकिन ये कैपेसिटर हम इस तरह से चूज़ करते हैं कि एकदम से डिस्चार्ज नहीं होता। अब ये क्या होगा, जैसे ही आपका, जैसे ही ये आपकी नेगेटिव साइकिल आने वाली है यहाँ पर, तो ये कैपेसिटर जो है वो है एकदम से डिस्चार्ज नहीं हो पाता, वह धीरे धीरे डिस्चार्ज होता है, ठीक है। फिर इसके बाद देखिए आप फिर अगली में जब ये पॉजिटिव वैल्यू प्राप्त करेगा यहाँ पर ये पॉजिटिव साइकिल, तो फिर से ये डायोड जो है, फिर से ये कैपेसिटर जो है वह चार्ज होना स्टार्ट हो जाएगा, फिर से चार्ज होना स्टार्ट होगा। और उसके बाद इसके बाद अगला जो हाफ साइकिल है, अगले हाफ साइकिल के लिए फिर से ये जो जीरो वैल्यू आती है, ये जीरो वैल्यू के लिए फिर से धीरे धीरे डिस्चार्ज होता है और फिर यहाँ पर ये चार्ज होता है। तो इस तरह से देखें आप लोग की जो कैपेसिटर है, ये कैपेसिटर एक तरह से क्या किया इस कैपेसिटर ने, अब यहाँ पर एक एवरेज जो था, यहाँ पर यदि आप इसका टोटल जो मान निकालेंगे एक एवरेज, तो आपको इसकी एक एवरेज डीसी की वैल्यू प्राप्त हो जाएगी।
यहाँ पर। लेकिन आप इसमें देखें एसी जो ये वाली जो डीसी है अभी भी, हालांकि ये इसमें अभी भी थोड़ी बहुत कुछ ना कुछ जो है वेरिएशंस यहाँ पर आपको मिलती हैं, है ना, ये कुछ वेरिएशंस आपको अभी भी यहाँ पर प्राप्त होंगी। तो इस तरह की जो डीसी होती है, इस डीसी को, ये जो डीसी है, इस डीसी को हम लोग बोलते हैं अनरेगुलेटेड डीसी, क्योंकि अभी भी इसका मान 12 वोल्ट नहीं है, फिक्स नहीं है, है ना, अभी भी इसका जो मान है वह 12 वोल्ट पर ये डीसी फिक्स नहीं है। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, अब इसमें हमें एक वोल्टेज रेगुलेटर लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो हम यहाँ क्या करेंगे कि अब एक जीनर डायोड को लगा देते हैं, एक जीनर डायोड को लगा देंगे। अब देखिए ये टर्मिनल पॉजिटिव वाला है और यह वाले टर्मिनल नेगेटिव वाला है, ठीक है। डायोड कैपेसिटर के हिसाब से कैपेसिटर का ये टर्मिनल पॉजिटिव होता है, नेगेटिव। तो अब देखिए क्या करते हैं हम लोग कि आपको पता है जीनर डायोड को हम लोग हमेशा रिवर्स बायस में लगाते हैं, जीनर डायोड को हमेशा रिवर्स बायस में लगाते हैं। तो जीनर डायोड यहाँ पर लगाने के लिए चूँकि हमें 12 वोल्ट रेगुलेटेड डीसी चाहिए, तो हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पर एक जीनर डायोड का प्रयोग करेंगे। तो अब ये पॉजिटिव टर्मिनल से, पॉजिटिव टर्मिनल से जीनर डायोड का कौन सा टर्मिनल जोड़ना चाहिए ताकि वो रिवर्स बायस हो जाए, इसका एन टर्मिनल जोड़ेंगे, ठीक है, और जो पी टर्मिनल है उसको नेगेटिव से जोड़ देंगे। तो अब देखिए जो जीनर डायोड के अक्रॉस आपको वोल्टेज प्राप्त होगा वह 12 वोल्ट रेगुलेटेड डीसी प्राप्त होगी, क्योंकि जीनर डायोड के बारे में आप लोगों को पता होगा कि जीनर डायोड जो है वह अपने अक्रॉस 12 वोल्ट मेंटेन कर सकता है, ठीक है। देखिए कुछ बच्चे जो हैं वो बीच में लेक्चर्स को देखते नहीं हैं, फिर बाद में कमेंट करते हैं कि ये कैसे हो गया, तो ये गलत बात है, क्योंकि अगर आप पूरे लेक्चर्स नहीं देख रहे हैं और आप बीच में कमेंट कर रहे हैं तो आप जो है दूसरे बच्चों का समय बर्बाद कर रहे हैं। तो इसीलिए आप क्या है, या तो रेगुलरली जो है रेगुलरली लेक्चर्स को ध्यानपूर्वक सुनें और फिर क्वेश्चन पूछें, या फिर आप जो है अब ध्यान से इसको समझने की कोशिश करें, ठीक है। तो देखिए अभी हमने क्या किया कि जो जीनर डायोड यहाँ पर लगा दिया है, तो जीनर डायोड लगाने से क्या होगा, जीनर डायोड लगाने से ये जो वोल्टेज है ये 12 वोल्ट पे फिक्स हो जाएगा। तो अब देखिए हम इसका ग्राफ बनाते हैं, अब इसका ग्राफ बनाते हैं और देखते हैं ग्राफ किस तरह से बनेगा। तो इसके बाद आप यदि देखेंगे यहाँ पर, इसके बाद यदि आप लोग देखेंगे तो ये आपको यहाँ पर इस तरह से एक रेगुलेटेड 12 वोल्ट की डीसी मिलेगी। तो इसको देखिए हम लोग ओसिलोस्कोप की सहायता से देख सकते हैं। ये जो आपने अभी तक एक्सपेरिमेंट किए पूरे, इस तरह के जब हम ओसिलोस्कोप पर देखेंगे तो ओसिलोस्कोप पर आपको इस तरह के ग्राफ जो है वह नज़र आएंगे, ठीक है। तो मैं इसको आपको ओसिलोस्कोप पर प्रैक्टिकल करके भी दिखाऊंगा, बस आप लोग जो है केयरफुली पूरे लेक्चर्स को अटेंड कीजिए तो आपको सारी बातें जो हैं वह एक क्रिस्टल क्लियर होती चली जाएंगी, ठीक है। तो ये हाफ वेव rectifier आपको समझ में आया कि हाफ वेव rectifier किस तरह से काम करता है। इसे हाफ वेव नाम क्यों दिया गया है? क्योंकि यह केवल इस हाफ वेव को ही रेक्टिफाई करता है, इस एसी की केवल हाफ वेव को ही रेक्टिफाई करता है, और जो नेगेटिव वेव है वह नेगेटिव वेव पूरी की पूरी लॉस हो जाती है। ये जो नेगेटिव वेव एसी की नेगेटिव वेव के बराबर जो पावर होता है, यह पावर लगातार इस जो सर्किट है इस सर्किट में वेव होता रहता है, ठीक है। अभी यहाँ पर लोड और लगा के मैं आपको बता दूँ इसमें लोड कहाँ लगा होता है। देखिए इस rectifier के आगे अगर आपको कोई भी लोड लगाना है तो आप इस लोड को यहाँ पर लगाएंगे। जैसे इसमें एक हमने छोटा सा एक लैंप लगा दिया, तो ये हमारा लोड होता है। और इस लोड के अक्रॉस यदि आप मल्टीमीटर से यहाँ पर वोल्टेज यदि चेक करेंगे तो ये वोल्टेज आपको प्राप्त होगा 12 वोल्ट, ठीक है। तो ये सारा जब मैं आपको प्रैक्टिकल करवाऊंगा, अभी ऑनलाइन ही मैं आपको करवा करके दिखाऊंगा प्रैक्टिकल, तो इसमें आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से ये पूरा सर्किट में बनाऊंगा और उसको ऑसिलोस्कोप पर भी दिखाऊंगा मैं आपको कि ये जो है 12 वोल्ट बना रहा है, ठीक है। तो ये हाफ वेव सर्किट हमने बनाया। अब देखिए इस हाफ वेव सर्किट में यहाँ पर क्या नुकसान है कि ये जो पावर है इसका आधा पावर हमेशा नुकसान हो रहा है, ठीक है। तो कुल मिलाकर के जब आप इसकी इफ़िशियंसी कैलकुलेट करेंगे तो इस तरह का जो सर्किट होता है इसकी जो इफ़िशियंसी होती है हाफ वेव rectifier की वह बहुत कम होती है। इसकी इफ़िशियंसी 46% के आसपास होती है, लगभग 46% इसकी इफ़िशियंसी होती है, ठीक है। इसे आप लोग एक बार बुक में करेक्ट करके, तो बुक में थोड़ा करेक्ट चेक करके बताइएगा कि या ये वैल्यू 46 जो है ये मैंने कितनी गलत लिखी। मेरे हिसाब से शायद ये फोर्टी, 46 ही है, देख लीजिएगा आप, 46 या 41% के आसपास कुछ है ये, तो देख लीजिएगा आप, करेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये आपका होमवर्क भी समझ लीजिए आप, किसको आपको बुक में मिलता है तो बुक में देखिए, ऑनलाइन अगर इंटरनेट पर सर्च करना है इंटरनेट पर सर्च कीजिए, लेकिन इसे आप ढूंढ करके बताइए, ठीक है। तो ये हाफ वेव सर्किट हमने समझा। चलिए अब हाफ वेव सर्किट को आप समझ चुके हैं तो मैं यहाँ पर आपको अ, बता देता हूँ कि अब हम इसे ब्लॉक डायग्राम की तरह किस तरह समझ सकते हैं। देखिए ब्लॉक डायग्राम मैंने इनिशियली आपको नहीं बताया, क्योंकि इनिशियली यदि मैं सारी बातें बताता आपको ब्लॉक डायग्राम बना के तो आपको कुछ चीज़ें क्लियर नहीं हो पाती, है ना। तो यहाँ देखिए आप, सबसे पहले तो मैं आपको एक ड्राबैक बना बता देता हूँ कि इस हाफ वेव rectifier का ड्राबैक यही है कि इस हाफ वेव rectifier में आधा पावर जो नेगेटिव हाफ साइकिल का वो तो वेस्ट हो जाता है, है ना। यानी कि यदि आप इसमें 100 वाट की यदि शक्ति देंगे 100 वाट यदि देंगे तो आपको कितना प्राप्त होगा, केवल 46 वाट ही प्राप्त होगा, है ना। यानी कि कितना ज़्यादा वाट ये व्यर्थ कर रहा है, 54% वाटेज जो है वह इस rectifier में केवल ही व्यर्थ चले जा रहे हैं, है ना। इसका मतलब है ये जो है दक्ष नहीं होता, इस तरह का जो rectifier सर्किट है ये इनएफिशिएंट होता है, ठीक है। तो इसमें आप एक तो ये टर्म याद रखें, 46% जो है इसकी इफिशियंसी होती है, ये ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है। हाफ वेव rectifier में कितने डायोड यूज़ किए जाते हैं यह आपसे पूछा जा सकता है। तो ये कुछ बातें जो हैं आप लोग ध्यान रखें, ठीक है। और देखिए इसमें जीनर डायोड वोल्टेज रेगुलेटर जो है वह मैंने यहाँ पर यूज़ करके बताया। ये ज़रूरी नहीं है कि हम यहाँ जीनर डायोड वोल्टेज रेगुलेटर ही यूज़ करें, यहाँ पर और भी विभिन्न प्रकार के वोल्टेज रेगुलेटर होते हैं तो वह भी यूज़ किए जा सकते हैं, ठीक है। ये केवल एक आपको एग्जाम्पल देने के लिए मैंने बता दिया था। तो चलिए अब हम इसका एक ब्लॉक डायग्राम बना करके और समझते हैं कि आखिर जो rectifier सर्किट है, rectifier क्या काम करता है और क्या होता है। वैसे आपको ये पूरी कहानी अभी तक की समझ में आ चुकी होगी, लेकिन ब्लॉक डायग्राम भी आपको समझा देते हैं ताकि और जिन बच्चों को थोड़ा अगर कुछ दिक्कत रह गई हो, कोई डाउट हो तो वो क्लियर हो जाए। तो देखिए सबसे पहले आप ब्लॉक बना लीजिए। ब्लॉक डायग्राम का मतलब देखिए क्या होता है कि जैसे हम एक कोई मकान अगर बनाने चा, चालू करते हैं, जैसे अगर ये हमने कोई मकान बनाया तो इस मकान का जो फाउंडेशन, जो नक्शा बनाते हैं तो नक्शे में हम लोग पूरा दर्शाते हैं कि इसमें कहाँ पर ये होल है, है ना। इसके अलावा कहाँ पर इसमें ये कहाँ पर हमने होल बनाया हुआ है और कहाँ पर आपने ये इसमें ये किचन बनाया हुआ है, है ना। तो इस तरह का ये पूरा प्लान हम लोग बनाते हैं, एक नक्शा बनाते हैं, ठीक है। तो ये जो नक्शा होता है, इसी तरह से ब्लॉक डायग्राम जो होता है, किसी डिवाइस का ब्लॉक डायग्राम उसका एक तरह से नक्शा होता है या उसका ब्लूप्रिंट होता है, जिसकी सहायता से आप समझ सकते हैं कि इसमें ये जो डिवाइस है किस तरह से काम कर रही होगी, ये जो सर्किट है किस तरह से काम कर रहा होगा। तो चलिए हम rectifier के बारे में जानते हैं, rectifier का ब्लॉक डायग्राम किस तरह का होता है उसे समझने की कोशिश करते हैं। देखिए rectifier में सबसे पहले आपने क्या किया, rectifier में सबसे पहले हमने, सबसे पहला स्टेप क्या था rectifier का, सबसे पहला स्टेप था हमने इसे स्टेप डाउन किया, है ना, इसको स्टेप डाउन किया हमने। क्यों डाउन किया? क्योंकि जो बड़ी वेव थी, जो एसी ज़्यादा जिसके पीक वैल्यू थी, इसको हमें क्या करना पड़ा, इसे आपको रिड्यूस करना पड़ा, है ना। इसे हमको रिड्यूस करना पड़ा कितने पर, 12 वोल्ट में, वरना आपका जो डायोड था वो ख़राब हो जाता, क्योंकि इसकी जो पीक वैल्यू थी वो कितनी थी, 312 वोल्ट थी। तो इस 312 वोल्ट और यहाँ पर जो 220 वोल्ट आरएमएस था इसको हमने कन्वर्ट करके 12 वोल्ट आरएमएस पर लेकर के आए, ताकि जो डायोड है उसको ऑपरेट किया जा सके। अब इसके बाद देखिए नेक्स्ट हमने क्या किया, नेक्स्ट हमने यहाँ पर अगली स्टेप में हमने यहाँ पर अगली स्टेप जो थी वो एक rectifier स्टेप स्टेज थी, है ना, ठीक है। एक डायोड का प्रयोग किया हमने यहाँ पर, तो यहाँ पर हमने इसे रेक्टिफाई किया, है ना। यहाँ पर एक डायोड का प्रयोग किया, एक डायोड स्टेज मान लीजिए आप इसे, एक डायोड का प्रयोग किया। इस डायोड ने क्या किया, यहाँ पर जो एसी आपको मिल रही थी 12 वोल्ट की, इस एसी को पल्सेटिंग डीसी में कन्वर्ट किया, पल्सेटिंग डीसी में कन्वर्ट किया। अब ये जो पल्सेटिंग डीसी हमें प्राप्त हो रही थी, इस पल्सेटिंग डीसी को, पल्सेटिंग डीसी को हमने यहाँ पर एक वोल्टेज रेगुलेटर की, पल्सेटिंग डीसी को हमने यहाँ पर फिल्टर किया, है ना। एक कैपेसिटर लगा दिया था। कैपेसिटर लगाने से क्या हुआ कि जो एसी है वह फिल्टर हो गई। यहाँ पर मैं एक कैपेसिटर लगा देता हूँ। यहाँ पर हमने कैपेसिटर का यूज़ किया और कैपेसिटर क्या करता है, कैपेसिटर, कैपेसिटर इस एसी को, ये जो पल्सेटिंग डीसी है, इस पल्सेटिंग डीसी को फिल्टर कर देता है। देखिए अगर आप कैपेसिटर का काम समझना चाहते हैं तो कैपेसिटर के बारे में आप लोग याद रखें कि कैपेसिटेंस का रेजिस्टेंस कितना होता है। कैपेसिटेंस के रेजिस्टेंस को हम एक्सी से दर्शाते हैं, है ना, यही होता है ना। इसको कैपेसिटर जो है, कैपेसिटर का जो रेजिस्टेंस होता है, प्रतिरोध होता है, उसको हम एक्सी बोलते हैं, प्रतिघात, ये प्रतिघात कहलाता है। और इसका मान कितना होता है, इसका मान होता है one upon two pi F C, है ना, टू पाई एफ सी। तो ये किसके, अ, देखिए फ्रिक्वेंसी अगर जितनी ज़्यादा होगी तो ये क्या करेगा, जितनी ज़्यादा फ्रिक्वेंसी होगी इसका प्रतिघात जो है उतना ही कम होगा, है ना। यानी कि ये क्या करता है, एसी को पास कर देता है और डीसी को जो है ब्लॉक कर देता है, है ना। ये क्या करता है, एसी को यहाँ पर हम समझ सकते हैं, यदि मान लीजिए हम यहाँ जीरो रख दें, फ्रिक्वेंसी का मान यदि मान लीजिए जीरो रख दीजिए आप, तो ये एक्सी कितना हो जाएगा, ये इन्फिनिटी हो जाएगा, मतलब ये क्या करता है, डीसी को ब्लॉक कर देता है, डीसी को ये बिल्कुल आगे जाने नहीं देता, ठीक है। तो देखिए आप यहाँ कंफ्यूज हो रहे होंगे कि अभी मैं आपको बता रहा था कि फ़िल्टर करके ये डीसी दे रहा है और अभी मैं बोल रहा हूँ ये डीसी को ब्लॉक कर रहा है, तो आखिर इसका मतलब क्या हुआ। देखिए मैं आपको यहाँ पे फिर से समझाता हूँ, कंफ्यूज करने होने की ज़रूरत नहीं है आपको, हर डाउट आपका क्लियर करूँगा मैं। तो देखिए हम लोग यहाँ पर क्या किया था, आपने देखा था कि जो मैंने सर्किट बनाया था, यहाँ पर एक डायोड लगाया था, डायोड के बाद यहाँ पर मैंने एक कैपेसिटर लगा दिया था। तो देखिए इस कैपेसिटर में क्या होता है, अब कैपेसिटर के आगे यहाँ पर जीनर डायोड लगा हुआ है, ये जीनर डायोड लगा हुआ है और जीनर डायोड के आगे लोड लगा हुआ है। ये हमारा सर्किट था। तो देखिए क्या होगा कि जैसे ही यहाँ पर पल्सेटिंग डीसी आएगी, पल्सेटिंग डीसी आएगी तो क्या होता है कि पल्सेटिंग डीसी में जो भी एसी का मान हो, जो भी एसी वाला कंपोनेंट होता है, ये जो वेरिएशंस होते हैं ना, जितने वेरिएशंस होते हैं उसको हम लोग बोलते हैं, उन वेरिएशंस को बोलते हैं pulsating D AC, pulsating DC. तो ये क्या करता है, देखिए जब इसमें वेरिएशंस होगा ना, तो जो भी वेरिएशन होगा उस वेरिएशन के लिए तो ये डायोड जो है एक शॉर्ट की तरह काम कर रहा है, ये कैपेसिटर, क्योंकि कैपेसिटर में डीसी के लिए कितना मान है, कैपेसिटर के लिए जो एक्सी है प्रतिघात है, इसका मान कितना है, इन्फिनिटी। तो यहाँ पर ये डीसी को ब्लॉक कर देता है, डीसी यहाँ से आगे नहीं बढ़ पाती, यहाँ रुक जाती है। लेकिन जो एसी है, जो वेरिएशंस हैं, जो वेरिएशंस हैं वो वेरिएशन कहाँ हो जाएंगे, वो वेरिएशंस ग्राउंड हो जाएंगे, वो इस कैपेसिटर से आगे बढ़ जाएंगे, है ना। तो ये क्या करता है, एसी को बाईपास कर देता है, कैपेसिटर जो है वह एसी को वापस यहीं से पलट लौटा देता है और जो डीसी होती है वो डीसी ही हमें यहाँ पर लोड पे मिलती है। तो मैथमेटिकली इसे समझना बहुत आसान होता है। मैथमेटिकली समझने के लिए आप क्या याद रख सकते हैं कि कैपेसिटर का फार्मूला याद रखें, एक्सी बराबर होता है one upon two pi F C, और इससे आप लोग ध्यान रख सकते हैं कि जो कैपेसिटर का प्रतिघात होता है, यानी कि कैपेसिटर का जो रेजिस्टेंस होता है वह फ्रिक्वेंसी के व्युत्क्रमानुपाती होता है। यानी कि यदि हम इसके कैपेसिटर के अक्रॉस एसी लगाएं तो आउटपुट में हमें एसी मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पर ये डीसी को ब्लॉक कर देता है, है ना। तो इस तरह से आप लोग ध्यान रख सकते हैं। लेकिन जिन बच्चों को ये तरीका नहीं समझ में आ रहा हो तो वह मेरा पहला तरीका भी याद रख सकते हैं कि डिस्चार्ज और चार्जिंग वाला जो तरीका है उसे भी आप लोग ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। देखिए अगर आपको एक बार मैं अगर ना समझ में आए तो ये video मैं अपलोड भी कर देता हूँ, तो आप उसे बार-बार उसे एक दो बार वापस से भी सुन लें तो आपको जो है डाउट क्लियर हो सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा आप कभी भी कॉल कर सकते हैं। चलिए अब मैं इसे थोड़ा क्लियर कर लेता हूँ और उसके बाद हम लोग फिर आगे अभी जो स्टेजेस हैं उनके बारे में बताता हूँ।
तो देखिए ये फिल्टर सर्किट ने अब क्या करा, इस फिल्टर सर्किट ने, इस फिल्टर सर्किट ने जो पल्सेटिंग डीसी थी, इस पल्सेटिंग डीसी को अनरेगुलेटेड डीसी में कन्वर्ट कर दिया। ये एक अनरेगुलेटेड डीसी है, इसे यहाँ मैं लिख देता हूँ अनरेगुलेटेड डीसी। इस अनरेगुलेटेड डीसी में कन्वर्ट कर दिया। तो अब देखिए इस अनरेगुलेटेड डीसी को आपको इसको रेगुलेट करना पड़ेगा, इसका मान फिक्स करना पड़ेगा, इसे 12 वोल्ट पे आपको लाना पड़ेगा। तो 12 वोल्ट पे लाने के लिए अब हम लोग क्या करते हैं, आगे एक और ब्लॉक का यूज़ करते हैं फिल्टर सर्किट का के आगे जो स्टेज होती है वह होती है फिल्टर स्टेज के आगे एक और स्टेज का यूज़ करते हैं और वह होती है रेगुलेटर। ठीक है, इसके आगे हम एक रेगुलेटर स्टेज यूज़ करते हैं। ठीक है, यहाँ पर रेगुलेटर के रूप में एक जीनर डायोड का यूज़ हमने करके दिखाया आपको। ठीक है, तो इस तरह से जीनर डायोड क्या कर रहा है, इसको रेगुलेशन का काम कर रहा है। ठीक है, तो इस तरह से ये रेगुलेशन के बाद आपको यहाँ आउटपुट में, इसके बाद आप यहाँ पर जो भी लोड आपको लगाना है 12 वोल्ट का, 12 वोल्ट का यदि कोई लोड आपको लगाना है तो यहाँ पर आप इसके बाद 12 वोल्ट का लोड लगा सकते हैं। ठीक है, तो इसके बाद जो रेगुलेटेड सप्लाई है, ये जो रेगुलेटर स्टेज है, इस रेगुलर स्टेज के बाद जो स्टेज आपको जो डीसी आपको प्राप्त होगी वह होगी शुद्ध डीसी। ठीक है, इसे थोड़ा मैं क्लियर कर दूं ताकि आपको नेक्स्ट लिख के बता दूं। तो देखिए इसके आगे जो हमने अब यहाँ पर हमें इसके बाद जो डीसी प्राप्त हो रही है रेगुलेटर स्टेज से, यहाँ पर जो डीसी प्राप्त हो रही है वह आपको एकदम शुद्ध डीसी यहाँ पर प्राप्त होगी। ठीक है, हालांकि देखिए अभी के लिए आप इसको मान लीजिए कि शुद्ध डीसी है, लेकिन यहाँ पर भी अभी भी कुछ ये जो डीसी है ये पूरी तरह से शुद्ध डीसी नहीं होती है। ठीक है, क्योंकि ये हाफ वेव rectifier की यही तो ड्रॉबैक है। अगर सारे कुछ अच्छी चीज़ें आपको इसी से हाफ वेव rectifier से ही मिल जाएंगी तो फिर आखिर जो साइंटिस्ट थे उन्होंने आगे rectifier बनाए ही क्यों। तो कुछ इसमें कमियां हुई हैं, तो जो कमियां हैं अब वो हम लोग इसमें कमियों के बारे में देखेंगे। ठीक है, ताकि आप लोग अच्छे से समझ सकें कि आखिर हाफ वेव rectifier हम लोग क्यों बना रहे हैं। ठीक है, तो इतना आपको समझ में आया होगा। चलिए इसे हम लोग क्लियर कर लें थोड़ा।
ठीक है, ये है लोड। ठीक है, तो इस तरह से ये हमने देखा कि ये था आपका rectifier का ब्लॉक डायग्राम। तो यदि rectifier के बारे में आप लोगों को याद रखना है अच्छी तरह से और लंबे समय तक याद रखना है तो आप ये ब्लॉक डायग्राम को याद रख सकते हैं। इस ब्लॉक डायग्राम की सहायता से आपको पूरा क्लियर रहेगा कि जो rectifier है वह किस तरह से बनाया जाता है। तो चलिए, ये आज हमने हाफ वेव rectifier के बारे में जाना और rectifier का ब्लॉक डायग्राम के बारे में जाना। अब कल हम लोग जो है फुल वेव rectifier के बारे में पढ़ेंगे और ब्रिज rectifier के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो इस video में इतना ही, इस लेक्चर में आज के लिए इतना ही। हाँ, चलिए फिर थैंक्स फॉर वाचिंग। कल मिलते हैं नाइन पी एम पर। Good evening to all.